हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की maths worksheet नंबर 61 करेंगे। डेट है इसकी थ्री सितंबर और इसका टॉपिक है क्रम की बात। आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल Mindboostingclasses को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। नीलम जी एक सर्वोदय स्कूल में अध्यापिका के तौर पर काम करती हैं। वे प्राइमरी कक्षाओं के बच्चों द्वारा हल की गई worksheet को इकट्ठा करती हैं। हर सोमवार को बच्चों के माता-पिता स्कूल आकर पिछले हफ्ते में बच्चों द्वारा हल की गई worksheet को जमा करते हैं और नई worksheet लेकर जाते हैं। नीलम जी कक्षा के हिसाब से worksheet को अलग-अलग रखती हैं और काम पूरा होने के बाद उन्हें रोल नंबर के अनुसार क्रम में लगाकर कक्षा अध्यापिका को दे देती हैं। इस सोमवार को नीलम जी के द्वारा इकट्ठी की गई worksheet का विवरण नीचे दिया गया है। क्या आप उन्हें क्रम में लगाने में नीलम जी की मदद करेंगे? तो ये देखिए बच्चों, ये देखो यहाँ पर क्या है, जमा की गई worksheet के रोल नंबर। यहाँ पर रोल नंबर दे रखे हैं कि कौन-कौन से बच्चों ने जमा कर रखी हैं worksheet. केजी क्लास के बच्चे के पंद्रह रोल नंबर, दो रोल नंबर, उन्नीस, छब्बीस और सात रोल नंबर वाले बच्चे ने worksheet जो है जमा करी है। फर्स्ट क्लास में thirty roll number, sixteen roll number, ग्यारह और इक्कीस रोल नंबर वाले बच्चे ने जमा की हैं। सेकंड क्लास में सत्रह, चौबीस, दस, नौ और उनतीस और तेरह, यानी सॉरी थर्ड क्लास में, जिस क्लास में आप पढ़ते हैं थर्ड क्लास में अट्ठाईस रोल नंबर, अट्ठारह रोल नंबर और पाँच रोल नंबर वाले बच्चे ने worksheet जमा करी हैं। चौथी क्लास में एक, सत्ताईस, नौ, तेरह और पच्चीस रोल नंबर वाले बच्चे ने और फिफ्थ क्लास में दस, बारह, पाँच और इक्कीस रोल नंबर वाले बच्चों ने जमा करी हैं। यानी जिन बच्चों ने भी worksheet जमा करी है उनके यहाँ पर रोल नंबर दिए गए हैं। उसके बाद क्रम से लगाई गई worksheet के रोल नंबर। अब इनको हमें क्रम से लगाना है। तो देखो केजी क्लास के बच्चों में सबसे छोटी संख्या कौन सी है, दो है, तो दो सबसे पहले आ जाएगी, ठीक है। उससे बड़ी सात है, सात दूसरे नंबर पर आएगी। उससे बड़ी उन्नीस, उन्नीस नहीं है पंद्रह है, पंद्रह तीसरे नंबर पर, फिर उन्नीस है और सबसे बड़ी छब्बीस है वो आखिर में, ठीक है। इस प्रकार से होगा। इस तरीके से आपको इन्हें अरेंज करना है, इन्हें क्रम में लगाना है। उसके बाद जमा की गई worksheet की कुल संख्या, आप कितने रोल नंबर वाले बच्चों ने जमा की है, मतलब देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच रोल नंबर है यानी पाँच बच्चे होंगे, तो पाँच बच्चों ने जमा करी हैं। इसी प्रकार से फर्स्ट क्लास वाले बच्चों को ये जो रेड रेड में मैंने लिखा है ना, ये आपको आंसर के तौर पर लिखना है। अब ये जो है इसको क्रम के अनुसार हमें लगाना है। तो देखो हम क्रम के अनुसार लगाएंगे, सबसे छोटा पहले, उससे बड़ा बाद में, उससे बड़ा तीसरे नंबर पर और सबसे बड़ा आखिर में, ठीक है। क्रम से लगा लिया। उसके बाद कितने बच्चे हैं ये लोग, इन्हें गिनते हैं हम लोग, एक, दो, तीन, चार, चार बच्चे हैं तो यहाँ चार आ जाएगा। इसी प्रकार से दूसरी कक्षा के रोल नंबर वाले बच्चों को भी क्रम से लगाएंगे। सबसे छोटा है छः, उससे बड़ा है दस, उससे बड़ा सत्रह, फिर चौबीस, उसके बाद ट्वेंटी नाइन यानी उनतीस।
ठीक है, अब इसमें देखो गिनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बच्चे हैं इधर तो पाँच आ जाएगा। इसी प्रकार से इन्हें क्रम में लगाएंगे, यहाँ तीन है, इन्हें क्रम में लगाएंगे, पाँच है यहाँ, और इन्हें क्रम में लगाएंगे, यहाँ चार हैं। ठीक है, तो हमने ये पूरी जो है टेबल भर दी है। अब इसके आधार पर प्रश्न पूछे गए हैं। पहला, प्राइमरी कक्षाओं की कितनी worksheet जमा हुई? तो कुल worksheet आपको बतानी है कितनी worksheet जमा हुई है कुल। तो इन सभी बच्चों को हम जोड़ लेंगे, तो इन सबको जोड़ने के बाद आ गया छब्बीस। ठीक है, तो कितनी worksheet जमा हुई? छब्बीस worksheet जमा हुई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। तो प्रश्न दो है, सबसे ज़्यादा worksheet किन कक्षाओं के बच्चों के माता पिता लेकर जाते हैं और वे worksheet लेकर मतलब कितनी worksheet लेकर जाते हैं। तो देखो सबसे ज़्यादा worksheet पाँच हैं। देखो यहाँ पर सभी संख्याओं में से पाँच सबसे बड़े है, यहाँ पर भी पाँच है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो ये कौन कौन सी कक्षाओं के हैं? केजी कक्षा के और सेकंड कक्षा के छात्र और चौथी कक्षा के छात्र worksheet सबसे ज़्यादा लेकर जाते हैं और उनकी संख्या होती है पाँच। ठीक है, तो इसका इस प्रकार से उत्तर आ जाएगा। देखो मैं दिखा देती हूँ, ये इसका उत्तर हो जाएगा, उत्तर दो। देखते हैं, सबसे ज़्यादा worksheet है पाँच, जो कक्षा दूसरी केजी और चौथी कक्षा के माता पिता लेकर जाते हैं। देखो इस प्रकार से हो जाएगा, सबसे ज़्यादा worksheet है पाँच, जो कि केजी सेकंड और चौथी कक्षा के माता पिता लेकर जाते हैं। ठीक है, ये हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, पिछले सोमवार को थर्टी फाइव worksheet जमा हुई थी, बताइए इस हफ्ते ज़्यादा worksheet जमा हुई या कम, और कितनी ज़्यादा या कम। तो देखो पिछली बार थर्टी फाइव हुई थी, इस बार हमने टोटल गिना तो ट्वेंटी सिक्स जमा हुई हैं, है ना। तो पिछली बार थर्टी फाइव हुई थी, इस बार ट्वेंटी सिक्स हुई हैं, तो हम थर्टी फाइव में से ट्वेंटी सिक्स घटा देते हैं, इससे हमें पता चल जाएगा कि कितनी worksheet कम जमा हुई हैं। तो थर्टी फाइव में से ट्वेंटी सिक्स घटाने पर हमें क्या उत्तर मिलेगा बताइए। यहाँ पंद्रह हो जाएगा, यहाँ नौ, नौ आ जाएगा इसका उत्तर। ठीक है, तो इस हफ्ते नौ worksheet कम जमा हुई हैं, क्योंकि नौ उत्तर आया तो नौ कम जमा हुई हैं, तो इस वक्त इस हफ्ते नौ worksheet कम जमा हुई हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से ये प्रश्न नंबर तीन का उत्तर होगा। तो यही आपकी जो है आज की कार्यपत्रिका हो जाती है समाप्त। आशा करती हूँ आपको समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।